हेलो गाइस जो अब हम परते हैं मैप टैग यह इंपॉर्टेंट टैग है आपके एक्जाम ने पॉइंट आफ दो इसको दियाद से देखिए क्या होता है अब पास एक इमेज पास धायज हुसी इसह में जैसे इसमेज कोई प्लैनल यह और प्लैनल बि rév स्केजर है उल एक सन और और प्लानल तीन है अब हम कहा रहे हैं कि हम इस प्लैनेट पर हम क्लिक करें तो हम इसका यह जूम बर्जन लिखता है जूम मतलब बहुत बड़ा बड़ा दिख चाहिए प्लैनेट ठीक है देखिया मैंने एक प्लैनेट पर क्लिक किया तो मैंको यह प्लैनेट दिख रहा है कुला जाए है करें पतला है काथ आप यह समय सबक्राइब करें तो इसेraste फॉक्राइबूर द्रखते हैं कर विइड़ियो चैने सेक्टोभ में ट्रिक जाए है किक्रम्राइब निया ओट्रों करें कि है अगर इमेज नहीं आई तो डिक्या जाए फ्लैनेट यह हो गया अब हमने एक इसको मैप बनाना है ठीक है तो हम एक special attribute रहे है उसका नाम हो था useMap, ठीक है equals to ठीक है और एक id लग देंगे है अपन ठीक है, planet map ठीक है अब एक map बनाओगे, यहाँ पर असली coding है, ठीक है, map बनाओगे, इसका जो name है, planet map, यह और इसमें जो आपने used map लिखा है, यह दोनों सेम होनी चाहिए, ठीक है, बस आपको hash order लगाना है, hash, hash लगाके planet map, यह कमकल सरी, यह as it is same होना चाहिए, ठीक है, अब इसकाद किती सब प इस map के अंदर, तीन एडियास है, ठीक है, तो अब आपको आपके चाहिए, कॉडिनेट्स चाहिए, कॉडिनेट्स क्यों, तभी तो आप इसको click करोगे, और use करोगे, like आपने का कि area, और आपने का shape होना चीज़ का rectangle, और जो coordinates है, वो total 4 coordinates है, क्योंकि यह rectangle है, यह आपने rectangle ल diameter, oh sorry radius, ठीक है, मला center और radius, center और radius, center और radius, ठीक है, अब देखिए, हमने का, कि अगर, यह देखने आप, 00 यह है, और 82, 186 है, यह है, ठीक है, इस पूर रेक्टेंगल में, अगर हमारा cursor कहीं भी click करे, यह देखने है, माउस मेरा आप कहीं भी click करें, तो क्या कहना चीए, sun, यह देखिए, href sun, अगर हम, इस coordinate के अंदर कहीं भी click करेंगे, इस coordinate के अंदर कहीं भी click करेंगे, जो कहना चीए, sun, यह देखिए, sun आ गया, ठीक है, अब हमने का, 90 से लेके, 58, 3, यह circle का वो है, यह देखिए, यह वाला, 98, 58, 3 as a coordinate, इस पे हम गई मी click करेंगे, जो कहना चीए, Mercury, देहिए, यह देखिए, यह देखिए, mercury, अब हमने का एक और area है, यह वाला, इसके coordinate है, 12458 और यह है Venus, यह है Venus, जा हम इस पे click करने जो कहना चीए, Venus, यह देखिए, वीनस, यह देखिए, यह देखिए, तो I think आपको समय यह और जो मैप इंडर जो नेम है as it is same होने चाहिए और जित्ते भी आपको डिविजन करने जित्ते भी ADS चाहिए ADS लेकर कोडियेंट पास करके और इमेज पास करने डेट चाहिए योदा का इमेज नतिंग एल्स ठीक है आपको मैप अगया होगा अब हम समझते हैं लिंक टैग लिंक बिसीकली क्या होता है कि हम अभी CSS पढ़ेंगे CSS क्या होता है तो हम CSS को एक separate file में लिखते हैं जैसे हमारा यह एक page है इस page की जो CSS होगे होगे हम एक separate page में लिखेंगे तो आब हमें यह करना है वह सेपरेट page हमें लिखा उसको हमें मिल जाएगा page सब्सक्राइगा पेज का नाम है theme.css जिसे HTML का फाइल का नाम होता है ठीक है type है CSS और जो reference है theme.css that's all so हमारे CSS है वो इंपोर्ट हो जाएगे हमारे HTML में ठीक है तो यह होता है हमारा क्या link tag ठीक है I hope यह भी clear हो गया होगा so I hope आपको समावी में आ गही होगी so thank you very much subscribe करना मत बूलेगा